दोस्तों, हमारी मूवी स्टार्ट होती है और हमें पता चलता है कि जो इंग्लैंड का एक एरिया है, वो पूरी तरह से एक वायरस के कारण वो पूरा वायरस से ग्रसित हो गया और उसमें पूरे में वायरस फैल गए हैं और उन वायरस जो है वो लोगों में आ चुका है। तो उन लोगों को, यानी कि जो इन्फेक्टेड थे उस वायरस से, उनको वो ज़ॉम्बीज़ बन चुके थे और उनको इंसान का जो ब्रेन था वो खाना अच्छा लगता था। यहाँ पर हम एक आदमी को देखते हैं जिसका नाम विलियम डार्सी होता है और वो एक कर्नल होता है। तो वो वहाँ पर उसको एक डिनर पर एक चर्च में बुलाया जाता है, जहाँ पर उसे पता चलता है कि इस चर्च में एक इन्फेक्टेड पर्सन है जो एक ज़ॉम्बी बन चुका है, पर उसकी आइडेंटिटी जो है अननोन है, उसे उसका पता लगाना है। तो वो अपने साथ ऐसा वो कुछ नहीं कर पाता, तो वो अपने साथ वो एक बोतल लाता है जिसके अंदर कुछ मधुमक्खियाँ होती हैं और वो उन्हें उस रूम में छोड़ देता है जिसमें वो इन्फेक्टेड पर्सन होता है। तो जैसे मैं आपको बता दूं, जो मधुमक्खियाँ होती हैं वो मरे हुए आदमी पर जल्दी रिएक्ट करती हैं। तो हमें पता पड़ता है कि वो मधुमक्खियाँ एक बूढ़े आदमी पर बैठ चुकी थी और जैसा कि हमको पता चल जाता है कि वो आदमी एक इन्फेक्टेड पर्सन था। तो डार्सी उस पर हमला कर देता है जिसके कारण वो मर जाता है। तो वहाँ पर डार्सी को पता पड़ता है कि एक ज़ॉम्बी ने इसके हाथ पर इन्फेक्ट किया होता है, उसे खाया हुआ था। तब डार्सी वहाँ पर कुछ लेडीज़ से पूछता है कि यहाँ पर कोई और उसका रिश्तेदार है क्योंकि वो भी इन्फेक्टेड हो सकता है। तब वो लोग उसे मना करते हैं और डार्सी वहाँ से आराम से चला जाता है अपने घर की तरफ। तब हम पता चलता है कि वो लेडीज़ उसकी जो हेड लेडी थी उनसे पूछती हैं कि इसकी एक भतीजी थी वो कहाँ पर है। तो वहाँ पर एक लड़की उसकी भतीजी को देखने जाती है, तो जो पूरी तरह से एक ज़ॉम्बी बन चुकी थी, एक इन्फेक्टेड पर्सन बन चुकी थी। तो और वो उस नन पे भी एक हमला कर देती है, जिसके कारण धीरे धीरे करके सारी औरतें वहाँ की उस पार्टी की ज़ॉम्बी बन जाती हैं। इसके बाद दोस्तों सीन चेंज होता है, हम यहाँ पर एक फैमिली को देखते हैं जिसमें पांच बेटियाँ होती हैं उन मदर फादर की उनकी, और उन लड़कियों को वो पढ़ने में भी इंटेलिजेंट थी और उन्होंने अपने फादर से फायर आर्म्स का भी एक सीखा हुआ था कि फायर आर्म्स कैसे यूज़ करते हैं और उनका यूसेज यानी कि पूरी उनकी यूसेज उन्हें पता थी। वो एक पार्टी में जाती हैं जहाँ पर डार्सी और उसका दोस्त भी आया हुआ था। तो वो वहाँ पर जैसे कि हमें देखने को मिलता है कि यहाँ पर कुछ रिच फैमिलीज आई हुई थी और डार्सी का यहाँ पर एक बेस्ट फ्रेंड भी था जिसको एलिजाबेथ नाम की एक लड़की जिसकी छोटी बहन होती है जो, वो डार्सी के दोस्त को पसंद आ जाती है और डार्सी को एलिजाबेथ जो उस फैमिली की सबसे बड़ी बेटी थी। तो ये दोनों उनसे बात करने जाते हैं और कहते हैं, और डार्सी का फ्रेंड उससे कहता है कि तुम एलिजाबेथ को अपना सोलमेट बना सकते हो क्योंकि वो एक अच्छी लड़की लगती है मेरे को देखने में। पर डार्सी को लगता था कि यहाँ पर जितनी भी लड़कियाँ आई हैं वो सारी लड़कियाँ या फिर जितनी यहाँ पर कुछ लड़कियों की जो फैमिली आई है वो सब लालची लोग हैं, हम दोनों की यानी कि हमारी जो दौलत है उनके पीछे पड़े हैं ये लोग। तो वो उसे एक बार फिर इसके बारे में सोचने के लिए कहता है, पर एलिजाबेथ उनकी बातों को सुन लेती है और वो वहाँ से बाहर आ जाती है पार्टी से और वहाँ पर रोने लगती है। फिर एलिजाबेथ देखती है कि उसी के सामने एक ज़ॉम्बी बनी हुई लेडी थी, वो उसे कुछ बोल रही थी, उस पर वो अटैक करना चाहती थी। तभी वहाँ पर डार्सी आ जाता है और उसका जो हेड होता है उसे वहीं पर उसके शूट करता है एक फायर आर्म से और उसे मार देता है। यहाँ पर पता चलता है कि इस जहाँ पर ये पार्टी हो रही थी, यहाँ पर ज़ॉम्बीज़ का हमला हो चुका था और जो वो पांचों बहनें थी, उन सब का रूप सब लोग देखते हैं एक वॉरियर के रूप में। वो सारी पांचों बहनें, उन्होंने जो भी अपने फादर से नॉलेज ली थी फायर आर्म्स के बारे में, वो सब अप्लाई करते हैं, उन सबको मारती हैं। अगले सीन में दोस्तों हम देखते हैं कि एलिजाबेथ की सिस्टर को डार्सी के जो दोस्त था, जो उसको पसंद करता था, उसके घर से एक लेटर आया होता है। वो उसे तो अपने दोस्त दोस्त से डिनर पे जा रही होती है, उसे डिनर के लिए वो लेटर आया था। वो डिनर पे जा रही होती है, तब एलिजाबेथ की सिस्टर पर हमला हो जाता है और उसकी तबीयत बारिश होने के कारण ख़राब हो जाती है। जैसे ही वो उनके घर पहुंचती है, वो वहाँ पर डिनर करते हैं। डिनर करने के बाद हम देखते हैं कि उसकी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी और एलिजाबेथ यानी कि जो उसकी सिस्टर थी, वो उसे मिलने आती है। तब जो डार्सी होता है, वो उन सबसे कहता है कि ये कुछ ही देर में ज़ोंबी बनने, इसमें लक्षण है ज़ोंबी बनने के। तब एलिजाबेथ आती है और डार्सी को कुछ भी करने से रोक लेती है, क्योंकि उसे लगता था कि वो उसकी सिस्टर को मार देगा। तब उनके बीच में कुछ नोक-झोंक हो जाती है और वो अपनी सिस्टर को लेकर चली जाती है। यहाँ पर हम देखते हैं कि एलिजाबेथ कुछ लोगों के साथ डिनर कर रही थी और जैसे वो अपने घर को वापस आ रही थी तो उसे एक बुग्गी होती है जो वो ख़राब हालत में पड़ी मिलती है और उसे लगता है कि हमें इन लोगों की मदद करनी चाहिए, पर वो एक ट्रैप था ज़ॉम्बीज़ का, क्योंकि वो ज़ॉम्बीज़ उनको मारना चाहते थे। उसके अंदर से एक ज़ॉम्बी निकलता है और हम देखते हैं कि एलिजाबेथ की जो दूसरी तीन सिस्टर थी वो ज़ॉम्बी पर हमला कर देती हैं। तो हम यहाँ पर देखते हैं कि एलिजाबेथ की मुलाकात डार्सी के भाई विकहम से होती है। यहाँ पर हमें पता चलता है कि एलिजाबेथ को डार्सी का भाई विकहम बहुत ही सुलझा हुआ आदमी लगता है, क्योंकि उसकी वो अपनी बातों में उसे ऐसा फंसा लेता है और फिर एलिजाबेथ को बताता है कि जो मेरा भाई था वो बहुत ही ज़्यादा नकचढ़ा है और उसने जैसे हमारे फादर की डेथ हुई थी उसने अपनी प्रॉपर्टी के साथ साथ जो मेरी भी प्रॉपर्टी थी वो अपने कब्जे में कर ली थी, जिससे अब एलिजाबेथ को भी यकीन हो गया था कि डार्सी एक खुदगार आदमी है और वो किसी की भी नहीं सुनता है। अगले दिन एक पार्टी होती है और हम डार्सी को एलिजाबेथ के साथ देखते हैं और वो बड़ी मुश्किल से एलिजाबेथ को डांस के लिए पूछता है, पर एलिजाबेथ उसके उसके बारे में झूठी बातें जानने की वजह से उसके मुंह पर ही मना कर देती है। यहाँ पर एलिजाबेथ अपनी मोम के पास जाती है और उसे पता पड़ता है उसकी मोम ने बहुत ही ज़्यादा ड्रिंक कर रखी है और उसकी मोम डार्सी के आगे ही कह देती है, पर डार्सी पीछे होता है। उसे कहते हैं कि मैं अपनी बेटियों की शादी एक अमीर आदमी से करूँगी। डार्सी को ये कन्फर्म हो जाता है कि ये लोग मेरी मेरी और मेरे दोस्त की दौलत के पीछे हैं। तब किसी तरह से डार्सी अपने दोस्त को लेकर वहाँ से अलग कर देता है एलिजाबेथ की बहन से और चाहता है कि अब इन दोनों की शादी ना हो, क्योंकि वो अपने दोस्त की जायदाद को भी बचाना चाहता था ऐसे लोगों से जो उसकी जायदाद के पीछे हो। अगले दिन हम विकम को फिर देखते हैं एलिजाबेथ के साथ और वो उसको एक चर्च में लेकर जाता है, जो चर्च एक ज़ॉम्बीज़ ऑपरेट कर रहे थे। और यहाँ हमें पता पड़ता है कि जो ज़ॉम्बीज़ थे जो वो बिना दिमाग वाले ज़ॉम्बीज़ को यहाँ पर कंट्रोल कर रहे थे। और यहाँ हमें पता चलता है कि विकहम एलिजाबेथ को ये भी बताता है कि ये लोग जानवरों का जो दिमाग होता है वो खाना पसंद करते हैं, पर अगर किसी ने इनको इंसानों का खून मुहैया करवा दिया तो ये लोग आदमखोर बन जाएंगे और हमारी जान मुश्किल में पड़ जाएगी।
यहाँ पर डार्सी का भाई और एलिजाबेथ के बीच बात होती है कि यहाँ पर एक क्वीन है, लेडी कैथरीन, जो यहाँ की एक क्वीन है, और वो चाहते हैं कि ज़ॉम्बीज़ और लेडी कैथरीन एक एग्रीमेंट करें जिसमें ह्यूमंस और जो ज़ॉम्बीज़ हैं वो एक साथ एक एग्रीमेंट पर साइन करें और एक साथ हमारे जो हमारा ये देश है इस पर आराम से रहें। तो अगले दिन हम देखते हैं कि जो एलिजाबेथ की तीसरी बहन होती है वो भी शादी के लिए वो हाँ कर देती है और फिर लेडी कैथरीन से वो मिलने के लिए जाती है। वहाँ पर डार्सी का भाई भी आता है, वहाँ पर एलिजाबेथ भी होती है और यहाँ पर दोस्तों डार्सी भी होता है। तब एलिजाबेथ डार्सी के भाई से कहती है कि तुम्हें एग्रीमेंट के बारे में, यानी कि जो ज़ॉम्बीज़ का जो एग्रीमेंट है उसके बारे में तुम्हें लेडी कैथरीन से बात करनी चाहिए। पर जैसे ही डार्सी का भाई उसको लेडी कैथरीन को उस एग्रीमेंट के बारे में बताता है तो लेडी कैथरीन और वहाँ पर उपस्थित सभी लोग उसके ऊपर हंसने लगते हैं और उसको वहाँ से भगा देते हैं। अगले दिन दोस्तों हम देखते हैं कि डार्सी एलिजाबेथ के घर पे आता है और उसे सब चीज़ें बताता है और उसे कहता है, उसके, उसको अपने प्यार का इजहार करता है और कहता है कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ, मैं तुम्हारे साथ फ्यूचर में तुम्हारे साथ सेटल होना चाहता हूँ। पर एलिजाबेथ जिसको उसकी झूठी हकीकत के बारे में पता था वो उसके साथ लड़ाई करती है और उसको वहाँ से भगा देती है। तब डार्सी भी गुस्से में आ जाता है और वो भी अपने देश आ जाता है और फिर अपने देश से वो एक आखिरी लेटर एलिजाबेथ के लिए लिखता है और कहता है कि जो मैंने ही अपने दोस्त को तुम्हारी बहन से अलग करा था, क्योंकि मैंने उस दिन तुम्हारी मॉम को पीछे से सुन लिया था कि वो अपनी बेटी की शादी किसी अमीर से करवाना चाहती हैं। मुझे लगता था कि वो लालची हैं और मुझे पता पड़ गया था। और वो अपने लेटर में लिखते हुए ये भी कहता है कि अब तुम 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 और तुम्हारी फैमिली और तुम्हारी बहनें उस सारे इंग्लैंड को जितना भी एरिया है वो ज़ॉम्बीज़ ने कवर कर लिया है, वहाँ से कोई बच नहीं सकता है। और उसे ये भी बताता है कि तुम्हें जो कुछ भी मेरे भाई ने बताया है वो सब झूठ है। यहाँ हकीकत ये है कि जैसे मेरे फादर की डेथ हुई थी, मैंने अपनी भी प्रॉपर्टी अपने भाई को दे दी थी और उसने वो प्रॉपर्टी बेच दी थी। और जैसे ही उसके पास वो प्रॉपर्टी ख़त्म हो गई तो वो मेरे से भी पैसे मांगने लगा था, जिसके कारण मैंने उसे पैसे नहीं दिए क्योंकि उसने उसका गलत उपयोग करा था। और इस बीच में हम दोनों की लड़ाई हो गई और हम दोनों अलग रहने लगे। दोस्तों ऐसे सीन चेंज होता हमें पता पड़ता है कि डार्सी के ब्रदर ने, जो कि हमारी स्टोरी का मेन विलन है, उसने एलिजाबेथ की सिस्टर को अगवा कर लिया है। तो अब यहाँ से एलिजाबेथ अपनी बाकी की सिस्टर्स को लेकर डार्सी के पास जाती है और उसे बताती है कि जो तुम्हारा ब्रदर है उसने मेरी सिस्टर को किडनैप कर लिया है और एक चर्च में बंद कर दिया है और मैं चाहती हूँ कि तुम मेरी मदद करो मेरी सिस्टर को छुड़ाने में। तब एलिजाबेथ डार्सी के साथ जाती है और अपने जो डार्सी का जो फ्रेंड था उसे सारी हकीकत बताती है कि जो मेरी बहन है वो झूठी नहीं है, वो तुमसे सच्चा प्यार करती है। तब डार्सी उस एलिजाबेथ के साथ उसी चर्च में जाता है जिसमें ज़ॉम्बीज़ थे, तो वो ज़ॉम्बीज़ को इंसान का एक दिमाग दिखाता है और कहता है कि ये तुम्हारे खाने के लिए है, पर वो उसे नाअंदाज कर देता है। तब डार्सी उस दिमाग को उनके खाने में डाल देता है, जिससे कि वो सारे जो ज़ॉम्बीज़ थे वो आदमखोर बन जाते हैं।
डार्सी चर्च के अंदर जाता है और एलिजाबेथ की बहन को वहाँ से वहाँ पे मिलता है। वो देखता है कि एलिजाबेथ की बहन को वहाँ पे जंजीरों से बाँध रखा था, वो उस जंजीर को छुड़ाने की उससे कोशिश करता है कि तभी वहाँ पर डार्सी का जो ब्रदर होता है वो आ जाता है। इन दोनों के बीच में दोस्तों बहुत ही तगड़ी फाइट चल रही थी। जैसे ही डार्सी का जो ब्रदर होता है वो उस पर गन पॉइंट कर देता है, पर उसकी जो गन होती है वो चल नहीं पाती है, वो डिसलोकेट हो जाती है और वो कहीं पर जाकर लग जाती है। तभी हम देखते हैं कि जो ज़ॉम्बीज़ थे वो वहाँ पर खुल जाते हैं और आ जाते हैं और जो डार्सी होता है वो वहाँ से छूट छूट जाता है अपने भाई पे से और अप, डार एलिजाबेथ की जो बहन होती है उसको अपने घोड़े पर बैठा कर वहाँ से भगा देता है और कहता है कि रुकना मत। तभी वहाँ पर ज़ॉम्बीज़ आ जाते हैं और वो डार्सी पर हमला करने लगते हैं। और वहाँ पर जो हम हमें देखने को मिलता है कि जो डार्सी का जो ब्रदर था वो भी एक ज़ॉम्बी में कन्वर्ट हो चुका था और वो उसके बीच में और डार्सी के बीच में बहुत ही तगड़ी एक लड़ाई चल रही थी। और हम देखते हैं कि यहाँ पर डार्सी के ब्रदर का पलड़ा भारी हो रहा था, तभी वहाँ पर एलिजाबेथ आती है और उसके ब्रदर को गन से मार देती है। और यहीं पर दोस्तों हमारी जो स्टोरी है वो उसका एंड आने लगता है और हम देखते हैं कि जो डार्सी और एलिजाबेथ अपने घोड़े पर आ रहे थे, जिस पुल से आ रहे थे उस पुल पर हमला हो चुका था और वो पुल टूट चुका था, जिसके कारण वो दोनों बेहोश हो चुके थे। यहाँ से सीन चेंज होता है, हम देखते हैं कि डार्सी और एलिजाबेथ को जो कुछ दिनों बाद का सीन हमें ये दिखाया जाता है और यहाँ पर डार्सी एलिजाबेथ से अपना प्यार का इजहार करता है और कहता है कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। वो उसे मंजूरी दे देती है और यहाँ पर मूवी ख़त्म होती है। दोस्तों आपको मेरी कंटेंट आपको मेरा अच्छा लगा हो तो, तो उसे अप्रिशिएट करने के लिए मेरे चैनल को SUBSCRIBE करना और वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। थैंक्स दोस्तों।